हेलो गाइस, आज मैं आपको बताऊंगी कि Gothenburg में पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करने के लिए आपको Ticket कैसे लेना है। तो पहले आप गूगल प्ले स्टोर पे जाकर vastrafiik app डाउनलोड कर लीजिए। फिर यहाँ पे आपको कई सारे Ticket मिल जाएंगे, जैसे single ticket, period ticket and flex tickets. तो आप मैं पहले प्लानिंग journey आपको दिखा देती हूँ, आप प्लान कैसे करेंगे अपनी journey को। तो आप पहले अपना डेस्टिनेशन डाल दीजिए कि आपको कहाँ से कहाँ तक travel करना है। फिर ये आपको पूरी लिस्ट आ जाएगी कि कौन सा tram नंबर या कौन से प्लेटफॉर्म पे आएगा, कहाँ पे आएगा, कितने टाइम पे आएगा। और आप ऐसा स्क्रॉल करके देख सकते हैं कि डिफरेंट नंबर की गाड़ियाँ अवेलेबल है। मैं आपको एक और एग्जांपल दिखा देती हूँ, जैसे कि मैंने अभी कोर्स वेगन डाला तो यहाँ पे भी आ जाता है, यहीं से आपको सिलेक्ट करना पड़ता है। फिर यहाँ पे भी देखिए कितनी सारी व्हीकल्स अवेलेबल है, सारा किस प्लेटफॉर्म पे आएगी, कितने बजे आपको वहाँ पे मिलेगी और कितने बजे आपको ड्रॉप करेगी। एक और एग्जांपल मैंने आपको दिखा दिया। Sweden में होता है ना कि आपको गाड़ी पर चढ़ने से पहले ही Ticket लेना पड़ता है और ये टिकट्स आप ऐसे ऐप के थ्रू ले सकते हो। वैसे आप व्हीकल पे से भी ले सकते हो, बट it's good option कि आप पहले ले लो। फिर कई बार होता है कि आप कहीं वन पॉइंट से सेकंड पॉइंट तक जाना है, बट डायरेक्ट tram या bus अवेलेबल नहीं होती है, तो इन बिटवीन आपको ट्रांजिट या फिर कोई और tram लेना पड़ता है, तो वो कैसे travel करना है। तो आपको यहाँ पे डिटेल्स मिल जाएगा कि आप प्लेटफॉर्म नंबर बी टू से चढ़ेंगे कोर्स व्हीकल में, एंड then platform सी पर उतरेंगे सेंट्रल स्टेशन में, एंड then फिर आपको सेंट्रल स्टेशन के प्लेटफॉर्म डी पे चढ़ना है, फिर आप जैन टारगेट के प्लेटफॉर्म ए पे उतरेंगे। बताऊँगी कि डिपार्चर वाले सेक्शन में क्या होता है। तो यहाँ पे आपको दिखाएगा कि कौन से ट्रैक पे या कौन से प्लेटफॉर्म पे कौन सी tram या bus आने वाली है, वो कितना क्राउडेड होती है, कितने मिनट बाद है आप जिस टाइम पे सर्च कर रहे हो। आपको बताऊंगी कि टिकट्स कैसे ख़रीदते हैं। तो आप सिंगल Ticket अगर आपको चाहिए तो सिंगल Ticket पे क्लिक करके आप रूट पहले सेलेक्ट कीजिए कि कौन, यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग जोन्स हैं, तो आप देख लीजिए कि आपका एरिया कौन से जोन जोन में आता है। फिर आप उसी हिसाब से, जैसे कि मेरा जोन ए है तो मैंने वो सेलेक्ट किया, फिर कितने लोग हैं वो सेलेक्ट कीजिए और बस कंफर्म। अगर मान लीजिए आपको पूरे महीने भर का Ticket लेना है तो वो पीरियड Ticket होता है, तो फिर आप यहाँ पे भी सेलेक्ट कीजिए अपना जोन, कौन सा जोन है। यहाँ पे काफ़ी अलग-अलग टाइप के ऑप्शंस हैं, आप देख लीजिए कि आपका कौन सा सूटेबल है। जैसे कि मेरा जोन ए है तो मैंने जोन ए चूज़ किया।
फिर यहाँ पे मैंने एडल्ट चूज़ किया, फिर यहाँ पे कंफर्म, या फिर आप यहाँ पे ऑप्शन होता है कि आप किस तारीख को अपना Ticket एक्टिवेट कराना चाहते हो। यहाँ दो ऑप्शन है, थर्टी डेज़ के लिए आपको Ticket चाहिए या नाइन्टी डेज़ के लिए। फिर जस्ट कंफर्म करके आप पेमेंट कर दो। And next is flex tickets, इसमें भी है सेम, सेलेक्ट आप जोन करते हो, उसके बाद फिर एडल्ट या यूथ, उसके बाद फिर कंफर्म करके आप पे कर दो। This is how you buy a ticket on vastrafiik app. ये बहुत ही ईजी है गाइस और बहुत ही हेल्पफुल है अगर आप Gothenburg में रहते हो तो। जो फ्लेक्स Ticket है ना वो एक मंथ में सिर्फ दस दिन के लिए वैलिड रहता है। आप एक मंथ में किसी भी दस दिन आप इसे फ्लेक्स Ticket को यूज़ कर सकते हैं। सबके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा और अगर आपको ये हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक बटन पे क्लिक कीजिए। Thank you for watching.